आज भगवान जगन्नाथ की भूमि पर आके बहुत खुशी हुई। आज स्पेसिफिकली भुवनेश्वर भुवनेश्वर एयरपोर्ट रिव्यू करने के लिए मैं आया हुआ हूँ और यहाँ पे हमारे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अफसरों के साथ मैंने रिव्यू लिया है और इसमें बहुत खुशी की बात है कि बहुत डेवलप हुआ है भुवनेश्वर एयरपोर्ट। आज देखें तो करीब बीस सिटीज से कनेक्टेड है भुवनेश्वर का एयरपोर्ट और इंटरनेशनली भी चार शहरों से ये कनेक्टेड है। और हमारी तरफ से केंद्र सरकार और राज्य सरकार, अभी दोनों यहाँ पे एनडीए की सरकार बनी है और ये डबल इंजन की सरकार जो बनी है उसके तहत Odisha को पूरी तरह से सिविल एविएशन सेक्टर में आगे बढ़ाने के लिए हमारी पूरी तरह से कोशिश रही है। इसी के लिए हम भुवनेश्वर से शुरू कर रहे हैं। और भुवनेश्वर की अभी फिलहाल कैपेसिटी देखें तो अभी जो टर्मिनल मेरे पीछे है T three T one terminal, ये टी वन टर्मिनल की कैपेसिटी चालीस लाख लोग पर ईयर ये संभालता है, पर इसके अभी लगभग पचास लाख लोग इससे गुजरते हैं, तो इसका कैपेसिटी अभी इंप्रूव करना है। तो अभी एक महीने के अंदर अंदर हम आगे परमिशंस भी देंगे, तो इसका कैपेसिटी अंदर थोड़ा सा वो सिक्योरिटी रीऑर्गेनाइजेशन करने के बाद ये चालीस लाख पर साल की कैपेसिटी अस्सी अस्सी लाख तक हम लेके जाएंगे। तो इसके आगे जो मेरे इस तरफ जो जमीन है वहां पे हमने धर्मेंद्र प्रधान जी भी काफी इसके बारे में बताते रहते हैं हमें कि इसको और डेवलप करना चाहिए, तो हमने भी इसके बारे में सोचा और एक नया टर्मिनल बनाएंगे एट मिलियन लोगों की कैपेसिटी हर साल के लिए। अगर ये नया टर्मिनल आगे दो साल में अगर हम बना दें तो भुवनेश्वर एयरपोर्ट और ज्यादा पैसेंजर कैपेसिटी यहाँ से बढ़ाने के लिए बहुत सुविधा मिलेगी, तो इसके ऊपर हमारा ध्यान है, उसको करेंगे। आगे कैट टू का भी ये लाइटिंग सिस्टम यहाँ पे लगाना है, वो भी काम चल रहा है एक महीने के अंदर अंदर। मैं भी आज आया हूँ, रिव्यू लिया है मैंने, तो उसको भी हमने अधिकारियों को बोला कि जल्दी से कैट टू का भी जो सिस्टम लगाना है यहाँ पे उसको भी पूरा करे। उसके अलावा जो छोटे छोटे काम है यहाँ पे आगे आप देख रहे हैं उस तरफ थोड़ा सा एक्सटेंशन भी काम चल रहा है और थोड़ी सी सुविधाएं पैसेंजर के लिए आगे बढ़ाने की कुछ काम चल रही है, उसको भी अभी एक महीने के अंदर सारा निपटाएंगे, सारे काम उसको पूरा करेंगे। तो हमारी ये सोच है कि भुवनेश्वर एयरपोर्ट ये अभी स्टेट कैपिटल एयरपोर्ट है और यहाँ से जैसे मैंने बोला काफी बढ़ता जा रहा है एयर ट्रैवल का, पैसेंजर कैपेसिटी भी बढ़ता जा रहा है, तो इसको आगे दस साल बीस साल सोचते हुए हम यहाँ पे प्लानिंग कर रहे हैं और उसके तहत हम टी थ्री नया टर्मिनल भी उसके हिसाब से हम बनाएंगे, जिससे लोकल पैसेंजर्स हो या डोमेस्टिक या इंटरनेशनल पैसेंजर्स हो, सबकी सबके लिए अच्छी सी सुविधा हो। और आगे यहाँ से कनेक्टिविटी की बात मैंने बोली है, बीस शहर तक भारत में अलग अलग शहरों से यहाँ से कनेक्टेड है। फिर भी यहाँ से डिमांड है एक तो कि जम्मू से थोड़ा कनेक्ट करे, गुजरात में सूरत से कनेक्ट करे, राजस्थान में जयपुर से कनेक्ट करे, और मैं आंध्रा से आता हूँ वहां पे विशाखापट्टनम का भी कनेक्टिविटी, डायरेक्ट कनेक्टिविटी, ऐसे चार पांच और शहरों की काफी डिमांड यहाँ से आ रही है। तो हमारे मंत्रालय से हम यही कोशिश करेंगे कि आगे बढ़ते हुए यहाँ पे ये जो कनेक्टिविटी की जरूरत है उसको भी हम पूरा करें। उसके अलावा Odisha में आगे आप एयरपोर्ट्स की अगर बात करेंगे, एक झारसुगुड़ा में एयरपोर्ट है, उसको भी काफी अच्छी तरह से नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनने के बाद आपने देखा होगा किस तरह से सिविल एविएशन सेक्टर को भारत में एक बढ़ावा मोदी की मोदी जी के सोच में आगे बढ़ा है। अभी फिलहाल एयरपोर्ट्स इतने सारे बढ़े हैं, उसके तहत Odisha में भी पिछले दस साल में हमने झारसुगुड़ा और उत्कला, जयपुर और रोरकेला, ये चार एयरपोर्ट्स को हमने थोड़ा रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत उसको आगे बढ़ाया, छोटे छोटे कनेक्टिविटी भी दी। आगे हमारी यही कोशिश रहेगी कि जो एग्जिस्टिंग एयरपोर्ट्स है, जो मैंने अभी नाम लिया है, उसको और कैसे डेवलप करें और आगे भी कोई और नए एयरपोर्ट की प्रपोजल आती है तो उसके भी हमारे तरफ से हम पूरी तरह से सहायता करेंगे। और इस समय मैं राज्य सरकार को भी अभिनंदन देता हूं कि, कि बहुत अच्छे तरीके से वो सपोर्ट कर रहे हैं सिविल एविएशन को भी। वो समझते हैं कि सिविल एविएशन को अगर हम बढ़ावा देंगे तो उसके हिसाब से शहर हो या फिर राज्य हो, उनके बढ़ावा के लिए बहुत अच्छा रहता है। इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए, जी डी पी के लिए, लोगों के लिए, व्यापार के लिए, या फिर हमारे Odisha में हमने देखा है पुरी जैसे धाम हो या फिर कोई और रिलीजियस स्पिरिचुअल टूरिज्म हो, उसके लिए बहुत अच्छा क्षेत्र है ये Odisha. उसको उसको आगे बढ़ाने के लिए सिविल एविएशन सेक्टर से पूरी तरह से हमारी मदद Odisha सरकार को हम देंगे। और हमें बहुत खुशी है कि Odisha सरकार भी बहुत प्रोएक्टिवली सिविल एविएशन सेक्टर में परसू कर रही है। तो दोनों साथ में मिलकर ये डबल इंजन सरकार की ग्रोथ जो है वो सिविल एविएशन में हम दिखा के रहेंगे।
सर, इंटरनेशनल फ्लाइट जो स्टार्ट हुआ था सिंगापुर और दुबई का, उसका कंटिन्यूटी कितना ये रहेगा और क्या
वो चलता रहेगा, वो चलता रहेगा। आगे जाकर हम और शहरों को कैसे कनेक्ट करें इसके ऊपर हम सोच रहे हैं। तो अभी जो फिलहाल अभी चार सिटीज का इंटरनेशनल कनेक्टिविटी जो है वो चलता रहेगा।
सर, पुरी में जो इंटरनेशनल
एयरपोर्ट की बात चल रही थी और डी जी सी ए से परमिशन भी आया था लैंड एक्विजिशन को लेकर।
पुरी के पुरी में जो एयरपोर्ट है राज्य सरकार की सोच थी और पूरी तरह से जमीन उनके पास है। हमारे केंद्र सरकार से जो इन साइट क्लियरेंस मिलना चाहिए था उसको हमने साइट क्लियरेंस भी दे दिया, जून महीने में दिया। उसके बाद इन प्रिंसिपल क्लियरेंस के लिए जो आ, आ, उन्होंने मांग की थी आ, राज्य सरकार से, उसके ऊपर हमने थोड़े कमेंट्स भेजे थे, तो वो भी आ, फिलहाल उसका भी वो हो जाएगा, इन प्रिंसिपल जैसी हो जाएगा। उसके बाद हम आगे किस तरह से उसको आगे बढ़ाए। राज्य सरकार का एयरपोर्ट है वो अभी फिलहाल तो उनके पास जमीन है, तो उसके ऊपर राज्य सरकार को निर्णय लेना पड़ेगा किस तरह से वो जाना चाहते हैं। हमारी तरफ से पूरी सहायता उनको मिलेगी कि पुरी में भी अच्छा सा एक एयरपोर्ट बने।